हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ हम किस तरीके से YouTube app के scrolling issue को सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों हालांकि इस issue के सॉल्यूशन पर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, फिलहाल अभी आप थंबनेल देख सकते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों ने इस सॉल्यूशन को ट्राई किया और उन्हें ये प्रॉब्लम जो है वो दोबारा आ रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आज के इस वीडियो के अंदर हम एक कंप्लीट सॉल्यूशन जो है वो देखने वाले हैं। अगर आप इसे फॉलो कर लेंगे दोस्तों, यहाँ पर मल्टीपल स्टेप्स मैं आपको बताने वाला हूँ और अगर आप इसे फॉलो कर लेंगे तो डेफिनेटली ये issue आपका जो है वो permanently सॉल्व हो जाएगा। दोस्तों अपने चैनल की वेबसाइट है technicalbonus डॉट कॉम, फिलहाल अभी स्क्रीन पर आप नाम देख सकते हैं और लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। टेक्नोलॉजी से रिलेटेड बहुत सारे आर्टिकल मैं वहां पर लिखता रहता हूं, आप चेकआउट कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं हमारे वीडियो के मेन पोर्शन की तरफ। सबसे पहला काम आपको ये करना है कि YouTube app जो है इसे अनइंस्टॉल करना है। अभी आप पूछेंगे कि यार ये तो इनबिल्ट ऐप होता है, इसे हम अनइंस्टॉल नहीं कर सकते। हाँ दोस्तों ये सही है, अनइंस्टॉल तो नहीं कर सकते, लेकिन इसके जो अपडेट्स हमने किए हैं इन्हें हमें अब इन्हें अनइंस्टॉल करना है। सबसे पहले काम हमें ये करना है, इसके लिए प्ले स्टोर ऑन करना है। प्ले स्टोर ऑन करने के बाद आपको YouTube app को सर्च करना है। सर्च करने के बाद जब इसे आप ओपन कर लेंगे तो वहां पर आपको दो कंडीशंस नजर आएंगे। अगर आपका कोई अपडेट बाकी होगा तो वहां पर आपको दो बटन्स देखने मिलेंगे, एक तो अपडेट बटन होगा और दूसरा ओपन का बटन होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले तो आपको इसको अपडेट कर लेना है। जैसे ही आप अपडेट कर लोगे तो दूसरी सिचुएशन जो स्क्रीन की होती है वो हमारे सामने होगी। यहाँ पर हमें दो बटन्स देखने मिलेंगे, पहला होगा अनइंस्टॉल और दूसरा रहेगा ओपन। तो हमें क्या करना है कि अनइंस्टॉल कर लेना है। एक चीज यहाँ पर मैं आपको क्लियर करना चाहूंगा कि इसमें जैसे आप इसको अनइंस्टॉल करोगे तो इसके जो अपडेट्स हमने किए हैं एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद वो अनइंस्टॉल होते हैं, एप्लीकेशन रिमूव नहीं होता। अगर आपने YouTube app में कोई ऐसी ईमेल अकाउंट से लॉगिन कर रखा है जिस पर कोई YouTube अकाउंट है तो उससे उसे भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली, डोंट वरी। आप सारे अनइंस्टॉल जो भी करेंगे वो सारे अपडेट्स करेंगे, एप्लीकेशन को नहीं करेंगे। तो अपडेट को आपको अनइंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है कि प्ले स्टोर बंद कर देना है। सेकंड थिंग, मोबाइल की होम स्क्रीन पर आना है। उसके बाद आपको YouTube app के ऊपर टैप एंड होल्ड करना है। उसके बाद ऐप इन्फो का एक बटन आपको नजर आएगा, वहां पर आपको टैप करना है। उसके बाद आपको फोर्स स्टॉप का बटन दिखाई देगा, वहां पर आपको टैप करना है। जैसे आप टैप करोगे तो अगर इनकेस अगर वो बैकग्राउंड में शुरू भी था आपका YouTube app तो वो बंद हो जाएगा। इसके बाद आपको एक सोल्यूशन ट्राई करना है जो मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था। तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अगेन फोर्स स्टॉप कर लेने के बाद जो है अगर आपने स्क्रीन को बंद कर दिया है तो अगेन आपको YouTube app के आइकॉन पर टैप एंड होल्ड करना है, ऐप इन्फो में आना है, स्टोरेज में आना है। स्टोरेज में आने के बाद आपको वहां पर दो बटन्स मिल जाएंगे, एक होगा क्लियर डेटा, इसे आपको कर लेना है, और एक एक बटन होगा क्लियर कैशे। तो कैशे फाइल टेम्पररी फाइल्स होती हैं, तो इसे भी आपको क्लियर कर लेना। दोनों चीजों को क्लियर कर लेना है, इससे कोई भी हमारा पर्सनल डेटा इरेज नहीं होगा, डोंट वरी।
ये कर लेने के बाद आपको दोबारा प्ले स्टोर ऑन करना है। प्ले स्टोर ऑन करने के बाद इसे अपडेट कर लेना है, क्योंकि पहले हमने अपडेट इसके रिमूव कर दिए थे। अब अब यहाँ पर अपडेट का बटन एक्टिवेट हो जाएगा। ये सारी प्रोसीजर स्टेप बाय स्टेप आपको करनी है। ये सीक्वेंस है दोस्तों, यहाँ पर इसको अगर हम आगे पीछे कर देंगे तो ये सोल्यूशन आपके लिए हो सकता है कि काम ना करे। तो इस तरीके से आप करके देखिए तो यूट्यूब ऐप में आने वाला स्क्रोलिंग का ये इशू आपका डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। तो बस दोस्तों इतने थे इस वीडियो के अंदर। अगर आप इन सारी चीजों से सेटिस्फाइड हैं तो इस वीडियो को आप लाइक जरूर कीजिए, इस वीडियो को अपने दोस्तों से ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, और अगर आपने अब तक के आपके ही टेक्निकल चैनल Technicalbonus को Subscribe नहीं किया है तो इसे Subscribe कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी कोई एक नया वीडियो इस चैनल पर आए तो आपको इसका मैसेज मिले और आप उस वीडियो को देखकर अपने नॉलेज को बढ़ा पाए। तो दोस्तों जल्दी ही मिलेंगे एक नए और बहुत ही यूजफुल और इंटरेस्टिंग नॉलेजेबल टॉपिक के साथ। तब तक के good bye and take care.